रितिक एंटियार की वाटू के बाद वायरेफ की अगली फिल्म टाइगर वर्सिस पठान होनी थी जिसमें शारु खान और सल्मान खान आपस में भिरने वाले थे दोनों की भिरन देखने के लिए जितने फैंस एक्साइटेड हैं उसे कई गुनाजात आ देते चोपड़ा इ क्योंकि वायरेफ एक बहुत बड़ा ट्विस्ट ले करा रहा है माना जा रहा है कि आदिते चोपड़ा टाइगर वर्सिस पठान से पहले स्पा यूनिवर्स को सही से इंटरकनेक्ट करने का प्लान तयार कर रहा है यानि शारु खान और सल्मान खान की फिल्म से पहले स्प पायरेफ स्पा यूनिवर्स को दुनिया भर में देखा जाता है बॉक्स ओफिस के नतीजे इस बात को साबित करते हैं आदिते चोपड़ा को इस बात का इलहाम है कि तरशकों को इस यूनिवर्स से काफी उमीदे हैं ऐसे में अब वो इस टाइम लाइन में एक नया ट्वि से पहले एक ऐसी फिल्म बनाएंगे जो यश्रा स्पाई यूनिवर्स को आपस में जोड़ेगी हाला कि ये फिल्म कौन सी होगी ऐसी कोई जानकारी तो अभी तक सामने नहीं आई हैं मगर कुछ दिन पहले ये खबर जरूर लीग हुई थी कि आलिया भट और शारवरी वाक एक स्पाई यूनिवर्स की फिल्म में नाजर आने वाले हैं जो पहली फीमेल स्पाई फिल्म होगी ये भी पताया कया था कि फिल्म के डिरेक्टर भी मिल चुके हैं जिसकी बात ये मुवी बहुत ही जल्द फ्लोर पर उठर जाएगी ऐसे में ये कयास लगा जा रहे हैं कि हो सकता है टाईगर व्र्स पथान से पहले आलिअ भाट वाली फिल्म को लेकर आया जाए क्योंकि ऐसी भी खबरे आयी थी कि आलिअभाट की इस फिल्म में सल्वान खान का क्यामी हो सकता है पिलहाल आलिया की फिल्म पर ऑफिशल कान इंव busy का इंफिलमेशन आने का इंते किया जा रहा है वैसे आप लोग टाइगो वोसेस पठान में आने वाले इस नए ट्विस्ट के लिए कितने जाधा एक्साइट हो गए हैं श्यार कीजेगा अपने जबाब हमारे साथ नीचे कॉमेंट सेक्शन में आप बिलकुल भी मिसना कर पाएं